गुट मॉर्णिंग अब्रिवन दिस इस मनिशा वलकम बैक टू मैं चैनल करवाचवाथ हमने बहुत अच्छे से मना लिया लेकिन सब लोग इतने ज्यादा थक चुके हैं कि अभी तक कहीं से कोई आवाज नहीं आ रही है बट हमारे पास बैठने का बहुत भी समय नहीं अभ अपने साथ साथ अपने घरों की साफ सफाई उसको सजाना सवारन बहुत साड़ी सौपिंग करना तरह तरह के पकवान बनाना घर में पूजा पाठ इतने सारे काम हो जाते हैं कि दिवाली में जितना करो कंभी बढ़्याता है I know कि आप लोगों के घर में भी साफ सफाई का काम चल रहा होगा आप इवाली की सबसे मेरी खासियत है कि यह हमारे हिंदुस्तान में उस्दू ही जाती धर्म के लोग मनाते हैं अपने उस्ताथ के हिसाब से प्रकास का परवर है योति का परवर है तो मेरे आ आप लोग भी थोड़ा थोड़ा सा टाइम निकाल के अपने लिए जैसे घर का काम कर लेते हैं तो 10-20 मिनट का टाइम निकाल के उस बीच में खुद के लिए भी यह सब चीजे कर लिया किजिए क्योंकि बाद में समय नहीं मिलेगा तो दिवाली सिरीज में सबसे पहले वीड तो ग्लो देगा ही ब्राइटन करेगा लाइटन करेगा लेकिन हमारे स्किन की कुछ परेशानिया जो प्रॉब्लम्स जो है उसके उपर भी काम करेगा जैसे हमारे बहुत ज्यादा लांग जो ओपन पोर्स हो जाते हैं जो देखने में बिलकुल भी अच्छा नहीं होता है लगता है तो उसको टैटन अफ करने का काम करता है इस से आप लेजन मास्क भी सकते हैं甚ग यह करते हैं दो उसके पर आपके एक्कने ब्रेक ऱूर्ट तो उसके उपर भी यह मासक काम करने वाला है और बहुत साव starred लूट के वाला है बहुत सावर्ड वियूसल होगैं तो आप difув़ होता हैzte ये हमारे ये फिशंद नहीं हैं तो आपके पास verbs तो उसका पौडर बना लिए या उसको भीगो болब आप उसका पेस्ट भी बना सकते आगे मैं बताऊंगी कि अलसी के बीज के क्या सब फाइदे होंगे इसमें सिर्फ दो तीन चीजे और मिक्स करनी है जो कि आपके घर में होंगे तो चलिए देखते कैसे बनाना है मास फ्लैक सिर्शियानी अलसी के बीज का पॉर्डर मैंने पह क्योंकि इसमें तेल का अंस होता है तो थुड़ा मोटा ही रहेगा दो चमच मेंने ले लिया है यह पाउडर इसमें चार से पात चमच पानी डाल दिया है ताकि अच्छे से फून जाए अगर सुबह में लगाना है तो रात को ही भीगो लीजिए समय जादा नहीं है तो दो चमच रोज वाटर डाल रही हूं उसके बाद आठ से दस ड्रॉप के करीब लेमन जूस निचोर दिया है यह बादाम रोगन तो आधा चमच के करीब डाल दूंगी इसकी जगह पे आप वाइटमिन E का कैपसूल भी डाल सकते हैं सबी चीजों को मिक्स करके 10 मिनट पहले र दूंगी है लेकिन फिर भी मैं एक बार क्लीन कर लेती हूं यह फ्रीज का ठंडा दूद लेकर आई हूं सिर्फ लिप्स्टिक है मेरे फेस पे मिल्क से बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है कोई भी फेसमास्क लगाना हो इस टरब करना हो ब्लीच करना हो कुछ भी इसकिन क के ऊपर अगर आप करते हैं तो पहले फेस्वास कर लिया कीजिए इस तरह से मैंने मिल्क से ही क्लीन कर लिया यह वाला मास्क ब्रश से लगाना बहुत जादा इसी नहीं हो पाएगा तो इसके लिए आप हाथ से ही आराम आराम से लगाएंगे यह मास्क बहुत जादा प्लेन या स्मूद सा नहीं है जिसे आप ऐसे करके लगा सकते हैं इसको जोसे थोप थोप के ही लगा पाएंगे क्योंकि यह फिसलने वाला है ऐसे करेंगे तो हाथ के साथ ही सारा निकल जाएगा कुछ मिनिट में यह थोड़ा ससेट हो जाएगा भी अच्छे से मैं पूरे फेस पे आखों के उपर भी लगा सकते हैं क्योंकि सारे नाच्रल इंग्रीडियन्स हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है और अब मैं ज्यादा बोलूंगी नहीं इसको पचीस से तीस मिनट तक रहने देंगे अपने फेस के उपर और उसके बाद हलका हलका सा मसाज करते हुए सर्कुलर मोशन में निकाल देंगे पानी से दुह देंगे मैंने तो इतना ही बनाया था कि फेस और लेके उपर हो गया अगर आपके पास ज्यादा बन गया है तो आप अपनी बॉड़ी पर भी लगा सकते हैं हाथों पर भी लगा सकते हैं इसके अंदर फैटी एसीड होता है जो हमारे स्किन को मोश्टराइज करता है ग्लो देता है यह को लैजन के प्रोड़क्शन को बढ़ाता है हमारे तोचा को हेल्दी रखता है एजिंग की वज स्किन के लिए यह मास्क बहुत ही बढ़िया है इसे कोलेजन बुष्टिंग फेस मास्क भी कह सकते हैं राक्सिट एक ऐसा सुपर्फूर्ड है जिसे हम वेर क्लॉस के लिए लेते हैं और कई तरह की बीमारियों के रूप्ताम में इसका सिवन किया जाता है कि कुछ फर्क मै मास्क को मैंने चेरे पे लगा के रखा उसके बाद हलके हलके से हाथों से मसाज करते हुए पामी से दोके आई हूँ अभी मोस्ट्राजर लगाऊंगी अगर आप डे टाब में करते हैं तो संस्क्रीन लगाना बिल्कुल भी ना भूले रात को करते हैं तो जो भी नाइट क् पहले आप थोड़ी देर पहले भी ओने के लिए छोड़ दीजिए और सोने से आधे दिन के पहले लगा के और फिर मोस्ट्राजर लगा के सो जाए इस वबे आप देखेंगे तो आपके इतनी जादा ग्लो ग्लोइंग स्किन हो जाएगी रेडियंट करेगी शाइन आजाए अंदर और बाहर दोनों तरब से पोशन देता है हेल्दी रखता है तो इसके बहुत ज्यादा फायदे है कि देखें कि इतनी अच्छी शाइन आ गई है उमिद करती हूं कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आएगी अगर अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और ज्यादा ज्यादा शेयर कीजिए और हां जब आप ट्राइब करेंगे तो भी तभी पता चलेगा कि कैसा रिजल्ट आया है और सभी इसके लोग लगा सकते ऐसा कुछ नहीं है लेकिन जिनके इसकिन के ऊपर एजिंग शाइन आने लगी है उनके लिए बहुत जादा फाइदेन साबित होगा अगर आप विकली लगाना चाहते हैं तो भी अच्छा है आपके स्किन पे जितने भी प्रॉब्लम से वो धीरे-दीरे हग जाएंगे तो उमीद करते हूं कि वीडियो पसंद आएगी बहुत जल्द मिलते हैं अब तक के लिए अपना ख्याल रखिए टे गुड़ केर आफ यॉरसेल्फ इस्टे अपिस्टे ब्लेस्टे ब्लेस्टे ब्यूटिफूल बबाई